अस्सलाम वालेकुम वेलकम व्यूअर्स। आ गए हम आपके लिए सेकंड क्लास लेकर mhndi की। चलें अब आप लोग भी स्टार्ट हो जाएं। आप मिरर पे भी बना सकते हैं, ग्लास पे बना सकते हैं। ये हम कल वाला आपको थोड़ा सा दोबारा रिमाइंड करवाते हैं। ये देखें, कल हमने आपको राउंड बताया था, अंदर से बाहर की तरफ और बाहर से अंदर की तरफ। ये इस तरीके से राउंड हमने आपको बताया था। अब हम ये अंदर से एक डॉट डाला, एक सर्कल, दूसरा सर्कल, इस तरह से, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि थोड़ा सा हम कल आपको बता चुके हैं। ये देखें, अब हमने अंदर से स्टार्ट करा है और इसको अब हम बाहर ख़त्म करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Mehndi पे मैं बार बार बताती हूँ, बिल्कुल हल्के हाथ से निकालें mhndi। कहीं भी आपकी मोटी बारीक mhndi नहीं होनी चाहिए। ये देखें कितने इक्वल बनी हुई है, ये बिल्कुल राइट है, ये बिल्कुल ज़बरदस्त तरीका है, ये इस तरह से बनाएं। अब हम आपको स्ट्रेट लाइन बताते हैं, सिंपल स्ट्रेट लाइन। ये देखें, कहीं से भी मोटी बारीक नहीं होनी चाहिए। अब इस पे हम बनाते हैं हाफ सर्कल, तीन डॉट लगा लिए ताकि हमें पता चल जाए कि हम इसको सर्कल, ये देखें इस तरह से। और जब हम इसको डबल करते हैं तो इसके अंदर लाइन नहीं बनाते, इसके बाहर बनाते हैं। ये देखें इस तरह से हम इसके बाहर लाइन बनाएंगे। इस तरह आप हर हर चीज़ की आप दस दस बार भी बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी mhndi की, और आप अच्छी से अच्छी बेहतरीन mhndi लगाने लग जाएंगे। हम एक आपको हाफ सर्कल बता चुके हैं, अब हम ये हाफ सर्कल की लाइन लगाएंगे। इसे हम कटवर भी कह सकते हैं और हाफ सर्कल भी, ठीक है। ये हमने एक इस तरह से लाइन लगा ली, लेकिन ये स्ट्रेट हाफ सर्कल है, ठीक है। अब इसके जो है ना हम आपको नीचे भी बना के दिखाएंगे। ये देखें, इसकी एक तो लाइन आप डबल कर लें और फिर नीचे भी इसी तरीके से हम हाफ सर्कल आपको बना के दिखाएंगे। जैसे जैसे मैं बना रही होती हूँ वैसे वैसे आप बनाएं। आप ये जिस टाइम में मैं क्लास ले रही हूँ आप उसी टाइम में आप लोग भी जो है ना अपना शीशा लेकर या पेपर लेकर बैठ जाएं, mhndi लेकर, तो इंशाल्लाह आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। ये देखें, हमने ऊपर से राउंड उठाकर और नीचे लेकर गए हैं, हाफ सर्कल नहीं है, ये लीफ की शेप हम बता रहे हैं आपको कि किस तरह से आपको आसान हो जाएगा बनाने के लिए।
अब हम ये लहर बना रहे हैं और इसको हम एक छड़ी भी कह सकते हैं। ये देखिए इस तरह हमने पहले हमने उसको सिंपल मतलब हाफ सर्कल की लाइन बनाई, फिर लीफ वाली, और अब हमने इसको इस तरह से कटवर्क बना लिया, लहरदार लाइन। अब इस पर हम छोटी छोटी सी लीव्स निकालते हैं। ये देखें इस तरीके से, इस तरह इसको हम छड़ी की शेप दे लेंगे। ये हमारे बहुत से डिज़ाइन में यूज़ हो सकती है। आप लोग इसकी लाजमी प्रैक्टिस कीजिए। आज की वीडियो में हम चाहते हैं कि जो जो हमें कमेंट करते हैं हम उनका नाम लेके शुक्रिया अदा कर सकें। तो सबसे पहले अमीर हमज़ा के नाम से हैं, बहुत शुक्रिया आपका। हर उस पर आप हमें इतने अच्छे अच्छे कमेंट देते हैं और बहुत बहुत शुक्रिया। और उमर खिलजी हैं, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया, सलाम का जवाब भी लाजमी देती हैं। सादिया सिद्दीक हैं, मैं सबका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया कहना चाहती हूँ। और आप लोग ये मेरी हर हर वीडियोस देख रहे हैं और आपको इतने अच्छे से समझ में आ रही है, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। और भी बहुत से लोग हैं, हो सकता है काफ़ी लोगों के मेरे जो है ना जहन से नाम भी निकल गया हो। और फ़रहान खिलजी भी हैं, इस तरह काफ़ी लोग हैं जो कि हम लोगों को देख रहे हैं। मैं उन सब का बहुत दिल से शुक्रिया कहना चाहती हूँ। ये देखें इस तरह से हमने ये बनाना सिखाई है आपको लीव्स भी कि हमें किस तरह से बनाना है। अब हम आपको हार्ट की शेप बता रहे हैं थ्री वाला। ये इस तरह से हमने रोज़ जब बनाएंगे तो उसकी ये थ्री हार्ट वाला बनाया हमने, ये हमने दो वाला बनाया है। अब इनको हम जोड़ के भी बना सकते हैं, अलग-अलग भी बना सकते हैं। ये हमें हर हर फ्लावर्स में यूज़ होंगी। ये फ्लावर्स की पेटल्स हैं सारी, अलग-अलग तरह से बनती हैं। ये देखें ये भी थ्री वाला है, ये भी आप इनकी सब की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करें। ये देखें एक इस तरह होता है जो कि बिल्कुल चकोर होता है, उसमें हम छोटा भी होता है, लहरदार भी होता है, हर हर तरीके से हमने आपको बनाना सिखा दिया है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आज ही हमने बहुत लेंदी वीडियो इसीलिए की है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। मैंने अपना टैलेंट कभी भी नहीं छुपाया, हमेशा मेरा नज़रिया यही होता है कि बांटने से बढ़ता है और छुपाने से घटता है टैलेंट। तो मैं चाहती हूँ मुझसे सब कुछ सीख सकें, ठीक है। ये हम लॉट्स बना रहे हैं, इस तरह से हमें लेके जाना है और ये इसमें ला के छोड़ देंगे। ये लॉट्स हैं, इसको आप कुछ और भी नाम दे सकते हैं इस तरह से। देखें आप इसकी लाजमी प्रैक्टिस कीजिए, ये बहुत इन है डिज़ाइंस में। इसके हम आगे आ चल के आपको सब तरह के डिज़ाइंस भी बताएंगे।
अब हम आपको लीफ बता रहे हैं, उसमें शेडिंग हमें बिल्कुल हल्के हाथ से करनी है। ये देखिए इस तरह से बहुत हल्के हाथ से इसमें हम शेडिंग करेंगे, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं। ये देखिए लीफ बन गई, ये शेडिंग है, ये देखिए इस तरीके से ये शेडिंग करके ये देखें हम आपको लीव्स का भी हर शेप बता रहे हैं। अब हम एक और बनाते हैं जिसमें कि हमारे ये कॉर्नर्स हैं ना, ये सब मोटे हो जाएंगे, जो कि रोज़ का शेप होता है जिसमें से कट वाले फ्लावर वो जो लीफ होते हैं ना, उस तरह का शेप आएगा ये। देखें इस तरह से हमें इसको कर्व दे दे के निकालना है और लास्ट में हम इसकी बाउंड्री जो है वो उसको हम एक बार नीट कर लेंगे अच्छे से। ये देखें इस तरह से हम इसको बनाते जाएंगे और ये नीट हो जाएगी। और अब हम इसको, हाँ जी, तो व्यूअर्स आप लोगों को हम हर तरह की लीव्स बता रहे हैं। अब हम ये जिस तरह सन की लीव्स होती हैं ना, उस तरह से हम इसकी शुआ बना रहे हैं। हर तरह की हम आपको छड़ी बता रहे हैं। ये देखिए इसमें भी इसको हम फिल कर लेंगे इस तरह से। एक बार में भी आप मोटा सा कर सके कर सकते हैं और दो तीन बार करके इसको हम फिलिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। अब हम आपको थ्री लीव्स बताएंगे। इस तरह से हम आपको थ्री लीव्स बताया है ये हमने आपको। डिज़ाइन की मुनासबत से हम देखेंगे, अगर हमें फिलिंग करना होगा तो हम करेंगे, नहीं करना होगा तो हम नहीं करेंगे, ठीक है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आएगा। वीडियो लास्ट तक वॉच कीजिएगा। मुझे बहुत सारी ढेर सारी दुआओं में याद रखिएगा। ये देखें इसमें हमें फुल mhndi पर प्रेशर होगा, इसमें हमारा mhndi के प्रेशर से बनेगी ये। प्रेशर हमारा अच्छे से डार्क होगा तो ये लीफ बनेगी, अदरवाइज़ नहीं बनेगी। mhndi में ध्यान रहे कि जो है ना हमारी mhndi बिल्कुल बारीक निकलनी चाहिए। आप mhndi ख़ुद भी बना सकते हैं और बाज़ार की भी यूज़ कर सकते हैं। देखें ये इस तरह से हमने इसको बनाया, थ्री राउंड्स में किया इसको हमने। ये भी लीफ हम यूज़ करना आपको सिखाएंगे। इन सब चीज़ों की बारी बारी आपने प्रैक्टिस करनी है। एक चीज़ आप ले लें, उसको टेन टाइम्स बनाएं, जब तक आपकी ये क्लियर ना हो जाए, जब तक आप नेक्स्ट ना बनाएं। फिर दूसरी चीज़ लें, उसको आप थ्री टाइम्स बनाएं, फोर टाइम्स बनाएं, आप मेरे ख़्याल में आप टेन टाइम्स बना लें, जब तक इंशाअल्लाह आपका ये सेट हो जाएगा। चलें चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट क्लास के साथ, नई वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।